तो हेलो दोस्तों, वेलकम है आपका मेरी एक और बिल्कुल न्यू वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में ना हम लोग ना युनची के ना बच्चों के ऊपर बात करने वाले हैं। तो दोस्तों टोटल युनची के हैं दो बच्चे और दोनों की दोनों बेटियां ही हैं। तो दोस्तों युनची की जो पहली बेटी है ना, इसका नाम है Yun Wuxin. इसका जो बिहेवियर होता है ना वो अपनी माँ पे ज़रा भी नहीं जाता, इसका जो बिहेवियर होता है वो बिल्कुल युनची पे जाता है। ये जो Yun Wuxin होती है ना, इसको फिर अपना दो ही काम करना पसंद होते हैं। पहला तो अपने फादर के साथ जाके फिशिंग करना और दूसरा अपने ही फादर को ब्लैकमेल करना। अब आप लोग ये पूछोगे ये अपने फादर को ब्लैकमेल किस तरीके से करती है, तो मैं आपको ये बताता हूँ, जो युनची है ना ये बेचारा अपनी आदतों से मजबूर है, ये कभी भी अपनी आदतों से बाज नहीं आएगा। फ्रोजन क्लाउड इमोर्टल पैलेस के अंदर वहाँ पर ऐसी कोई भी लड़की नहीं है जो युनची के हाथों से बची पड़ी हो अब तक। हर किसी ना किसी को युनची ने ज़रूर छेड़ा हुआ है या किसी ना किसी को बगैर कपड़ों के या उनको किस किया हुआ है। ऐसी एक दिन ना युनची होता है वो ना चो योइली को छेड़ा होता है, जो चो योचन की बहन होती है, जिस पर जो चो योइली होती है वो बहुत ही ज़्यादा शर्मा रही होती है, लेकिन जो युनची होता है वो अचानक फिर चो योइली को पकड़ के किस कर लेता है। और ये जो सारा सीन होता है ये पीछे Yun Wuxin देख रही होती है और उस वक्त जो Yun Wuxin होती है वो ग्यारह साल की होती है। फिर बात होना क्या था, यहीं पे जो युनची होता है उसकी बुरी किस्मत स्टार्ट हो जाती है। जब भी कोई बात ना जो Yun Wuxin होती है ना उसको युनची से मनवानी होती है और युनची ना मान रहा हो तो वो फिर अपनी माँ का नाम लेती थी और युनची उसी वक्त अपनी लाइन पे आ जाता था। क्योंकि चाहे चो योचन को पता है कि युनची की कई सारी बीवी है, मगर जो चो योचन होती है वो अब भी बहुत ही ज़्यादा जल्दी जेलस हो जाती है और जब वो जेलस हो जाती है फिर युनची की फैंटी हो जाती है वहाँ पर। और इस बात का अंदाज़ा Yun Wuxin को भी अच्छे से था, क्योंकि उसने भी कई दफ़ा अपने बाप को ना अपनी माँ से मार खाते हुए देखा है। फिर जो युनची होता है वो भी अपना थोड़ा बहुत दिमाग चलाता है और अपनी बेटी को कहता है कि तुम ना मुझे एक बार सिर्फ एक ही टॉपिक से ना ब्लैकमेल कर सकती हो, बार बार तुम इस टॉपिक को उठा के मुझे ब्लैकमेल नहीं कर सकती। ये सुन के जो Yun Wuxin होती है वो जल्दी से युनची की ये वाली शर्त भी मान जाती है। ये देखकर जो युनची होता है वो भी अपने दिल में मुस्कुराने लग जाता है और कहता है कि आखिरकार बच्ची जो ठहरी जल्दी बेवकूफ़ बन जाती है। मगर जो Yun Wuxin होती है वो भी एक शरारती वाली मुस्कुराहट देने लग जाती है जब युनची इस बात को कहता है। तो आप लोगों ने ये वाली बात तो सुनी ही होगी ना, आदतें हमेशा फ़र्क के साथ जाती है। युनची बेचारा भी अपनी आदतों से मजबूर होता है और युनची दोबारा फिर जाके फ्रोजन क्लाउड की मोटल फेरी को छेड़ने लग जाता है और दोबारा फिर जो Yun Wuxin होती है वो ये सीन देख लेती है। फिर क्या युनची दोबारा फिर Yun Wuxin के हाथों हमेशा ब्लैकमेल होने लग जाता है। तो दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं युनची की दूसरी बेटी के ऊपर। इसका जो नाम है, इसका नाम है युन जी और ये जो है ये शीन वी में से होगी। ये जब पैदा भी नहीं हुई होती ना तब भी जो शीन वी होती है इसको सारी नॉलेज देती रहती है बाहर की दुनिया के बारे में और इसको बहुत कुछ ना अपने पेट के अंदर ही सब कुछ सिखाती रहती है। और जब ये शीन वी के पेट में होती है ना, बार बार शीन वी से यही सवाल पूछते हैं कि मेरे फादर कहाँ हैं और कहते हैं क्या मेरे फादर मेरे से प्यार नहीं करते कि मैंने आज तक उनकी आवाज़ नहीं सुनी। फिर जो शीन वी होती है वो कहते हैं कि तुम्हारे फादर तुमसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं, कहते लेकिन वो किसी काम से गए हुए हैं अभी। कहती एक दिन मैं तुम्हें ना उससे मिलवाने के लिए ज़रूर लेकर जाऊंगी। फिर जो ड्रैगन एम्परर होता है ना लोंग बाई, उसको पता चल जाता है जो शीन वी है वो प्रेग्नेंट है और वो जो होता है वो शीन वी को बहुत ही ज़्यादा पसंद करता है, मगर जो शीन वी होता है उसको ज़रा ही पसंद नहीं करती। मगर वो गुस्से में आके ना शीन वी के पेट पे ना एक मुक्का मार देता है, जिस वजह से जो शीन वी की जो बेटी होती है उसकी आवाज़ शीन वी को नहीं आ रही होती दोबारा।
जब शीन वी को ये पता चलता है उसकी बेटी की आवाज़ नहीं आ रही बाहर, तो उसको बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो अपनी ज़िंदगी में पहली बार गुस्सा करती है और ड्रैगन एम्परर को धमकी देकर कहते हैं कि अगर मेरी बेटी को कुछ हो गया ना, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं किसी सूरत में भी, और वहाँ फिर चली जाती है। फिर जो युनची होता है अपनी बेटी पे तब मिलता है जब युनची अबीफ ऑफ नथिंगनेस नाम की जगह पे जाता है। अबीफ ऑफ नथिंगनेस नाम की जो जगह ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। वहाँ की हवा में अगर कोई बंदा आ जाए ना तो उसकी जो बॉडी होगी वो गलने लग जाएगी, चाहे वो जितना मर्जी पावरफुल हो। लेकिन जब ये युनची पे मिलती है तो इसके चेहरे पे एक मास्क होता है और ये युनची को नहीं बताते कि ये उसकी बेटी है। और इस वक्त ना इसके ऊपर हाफ गॉड रीलम लेवल के वॉरियर्स अटैक कर रहे होते हैं इसको मारने के लिए, मगर जो युनची होता है वो इसकी हेल्प नहीं करता, क्योंकि इस वक्त ना जो युनची होता है वो बहुत ही ज़्यादा बदल चुका होता है और वो उनकी हेल्प नहीं करता जिनको वो जानता ही नहीं है, क्योंकि इस वक्त जो युनची होता है अब भी थोड़ा बहुत बैडएस होता है। और फिर वो हाफ गॉड रीलम लेवल की जो वॉरियर है वो इसको बहुत ही ज़्यादा ज़ख्मी कर देते हैं। फिर उनमें से ना एक हाफ गॉड रीलम लेवल का वॉरियर आगे बढ़ता है इसको मारने के लिए। ये देखकर जो युनची होता है वो वहाँ फिर जाने लग जाता है, मगर अचानक फिर जो युनची होती है वो ना एक ना पोएम को गाने लग जाती है। ये देखकर जो युनची होता है वहीं पे रुक जाता है एकदम। जैसे युनची ये वाली पॉइंट सुनता है उसी वक्त ना युनची अपने कदमों पे ही रुक जाता है और उसी वक्त ना मुड़ के पीछे देखता है और देखता है कि जो युनची है वो ये वाली पोएम को गा रही होती है, क्योंकि ये जो पोएम थी ये ना युनची ने सिर्फ शीन वी के लिए गाई थी। और जो बंदा युनची पे अटैक करने वाला होता है अचानक फिर उसकी गर्दन ही गायब हो जाती है उसकी बॉडी के ऊपर से। और जब युनची ऊपर देखती है तो युनची सामने खड़ा होता है, क्योंकि इस टाइम युनची को पता होता है कि जो युनची है ना वो इसका बाप है। फिर जो युनची होता है वो हल्का करके नीचे घुटनों के बल बैठ जाता है और अपनी बेटी को उठाने लग जाता है और कहता है ये पोएम तुमने कहाँ से सीखी है। और फिर जो युनची होती है वो कहती है कि ये मैंने अपनी मदर से सीखी है और कहती है कि उसका नाम शीन वी है। ये सुन के जो युनची होता है उसको एकदम झटका लग जाता है और उसको कहता है कि तुम्हारे फादर का नाम। ये सुन के जो युनची होते हैं वो गुस्से से कहते कहते कि मैं उस इंसान से नफरत करती हूँ, कहते इस वजह से ना मैं उसका सर नेम यून इस्तेमाल नहीं करती, कहते मैं अपनी मदर का सर नेम इस्तेमाल करती हूँ, यानी लोंग वी. जब युनची अपनी बेटी की हालत देखते हैं जो बहुत ही ज़्यादा जख्मी हुई पड़ी होती है तो युनची का मीटर हाई होने लग जाता है बहुत ही ज़्यादा। और उसी वक्त ना अपनी बेटी को अपनी बाजू में उठा लेता है और उसके ऊपर ना अपनी पावर को चढ़ा देता है ताकि उसके जितने भी जो जख्म है वो हील हो जाए। और फिर युनची उन कमीनों की तरफ देख के कहता कहता कि आज तुम में से कोई भी यहाँ से जिंदा बच के तो जाने नहीं वाला। युनची फिर उन सबको बहुत ही ज़्यादा बेरहमी से मार देते पकड़ के। तो दोस्तों यहाँ पे ना मैं आप लोगों को ये बात बता दूँ, युनची की जो ये वाली बेटी है ना इसकी उम्र युनची से साठ साल ज़्यादा है, क्योंकि ये जो होती है ये बीफ और नथिंगनेस में ना युनची से पहले आ जाती है और बीफ और नथिंगनेस में ना टाइम बहुत ही ज़्यादा तेज़ चलता है। और युनची की ये वाली जो बेटी होती है ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होती है, यानी शीन फी की तरह खूबसूरत होती है, मगर ये जो होती है ये अपना चेहरा खुद ही ख़राब कर देती है पकड़ के, क्योंकि इसकी जो खूबसूरती होती है वही इसका दुश्मन बन जाती है। जिस वजह से जो लोग होते हैं इसका शिकार करने लग जाते हैं और ये फिर क्या करते हैं अपने चेहरे को ही ख़राब कर देती है पकड़ के। और इस टाइम ना ये ना शीन फी को ना रिवाइव करने की कोशिश कर रही होती है अकेले ही।
तो दोस्तों ये जो युनची जो होती है ये ना अपनी मदर से बहुत ही ज़्यादा प्यार करती है और इसने बहुत कुछ बर्दाश्त किया होता है। और जब से ये पैदा हुई होती है तब से लेकर अब तक ना इसने ना बहुत ही ज़्यादा सर्वे किया होता है यहाँ पर, यहाँ तक कि इसकी मदर भी इसके साथ नहीं होती। बात करें युनची की तो ये युनची से ही बहुत ही ज़्यादा प्यार करती है, लेकिन अबीस ऑफ नथिंगनेस नाम की ये जो जगह है ना इसमें हम किसी भी तरीके की ना वीकनेस नहीं दिखा सकते अपनी। तो दोस्तों इसके आगे की स्टोरी तो मुझे भी नहीं पता। Against The God novel है ना, इसका जो राइटर है उसने अभी तक आगे की स्टोरी लॉन्च ही नहीं की और दिसंबर से लेकर अब तक इसने एक चैप्टर भी नहीं दिया। मैं भी आप लोगों की तरफ बहुत ही ज़्यादा इंतजार में उसके आगे की स्टोरी देखने के लिए। इसी तरीके से दोस्तों आप लोगों में से बहुत से लोगों ने यह भी सवाल पूछा था यार इस सीरीज का मेन विलन कौन है। तो दोस्तों अभी मैंने आप लोगों को बताया इसका जो राइटर है वो बहुत ही ज्यादा स्लो है novel लिखने के अंदर, इस वजह से novel जो है वो अभी तक कंटिन्यू है और हमें आगे के बारे में कुछ भी नहीं पता। अगर मैं अपने ख्याल से बोलूँ तो आज से कई साल पहले वो जो मुए गोड था ना, उसका एक बेटा भी था मूफू, जिसको भी अबीस ऑफ नथिंगनेस में फेंक दिया गया था। हो सकता है वो मेन विलन हो, लेकिन ये सब कुछ ना मैं अपने ख्याल से ही बोल रहा हूँ। वैसे दोस्तों मुझे एक और बात पे भी शक है, जैसा कि आप लोगों को पता है वो जो मुए और जो हीरोटिक गोड था इनके बीच में ना एक फाइट हुई थी जिसमें हमें बताया गया था मुए होते हैं वो ना एंसेस्टर फोर्ट को बुला लेते हीरोटिक गोड को हराने के लिए, लेकिन मुझे लगता है वो जो एंसेस्टर फोर्ट को बुलाया था ना वो मुए ने नहीं बल्कि हीरोटिक गोड ने बुलाया था। वैसे ये सब कुछ ना मेरा ख्याल है, अभी तक स्टोरी को क्लियर नहीं किया गया, लेकिन मुझे शक है कि वो जो एंसेस्टर फोर्ट है ना उसको हीरोटिक गोड नहीं बुलाया था मुए को फाइट के अंदर हराने के लिए। और हाँ दोस्तों आप लोगों ने अबीस ऑफ नथिंगनेस के जो आर्क है इसमें आप लोगों ने देख ही लिया होगा एक अबीस एम्परर भी है। वो जो अबीस एम्परर है ना असल में ना वो मुए का बेटा मूफू है, जिसको मुए ने ना खुद ही अबीस ऑफ नथिंगनेस में फेंक दिया था। तो दोस्तों आज की वीडियो सिर्फ यहीं तक थी। दोस्तों अगर आप इस पे एक फुल वीडियो देखना चाहते हैं युनची की सेकंड बेटी पे, तो आप लोग ना मुझे जल्द से जल्द कमेंट करें। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरा थर्ड चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको भी जाके कर लें, क्योंकि उसमें मैं Against The God शुरू से ही एक्सप्लेन कर रहा हूँ। मैं अपने थर्ड चैनल का भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक और बिल्कुल न्यू वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखना।
Look at you now, you're alive.